हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, यदि Pregnancy कंसीव नहीं होती है तो उसका एक महत्वपूर्ण और प्रमुख कारण होता है कि महिला का ovulation वक्त पे नहीं होना। अगर आप ovulation का फंक्शनिंग सही से नहीं कर पाती हैं तो then conceive होने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। ये भी ज़रूरी नहीं है कि हर कोई कपल हर महीने फॉलिकुलर स्टडी करवा सके, क्योंकि हर किसी कपल्स के पास सफिशिएंट खर्च करने का एडवांस ट्रीटमेंट पे पैसा नहीं होता है। और सीरियसली मैं काफ़ी सारे कपल्स को ऐसे मिलती हूँ इनफर्टिलिटी पेशेंट्स को, जो कि अभी एडवांस ट्रीटमेंट कराने के लिए सक्षम नहीं है because of money. तो क्यों ना हम घर बैठे ovulation को सुधार लें कुछ हर्बल चीज़ों से, और साथ ही साथ इसका खर्च भी कम आए। समय रहते हुए अगर आप अपने ovulation के फंक्शनिंग को ठीक कर लेंगी तो एडवांस ट्रीटमेंट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, जल्दी से जल्दी कंसीव भी कर लेंगी। और सबसे महत्वपूर्ण अंडा ही होता है। अगर महिला एक स्वस्थ अंडे को जन्म देती है तभी वो निषेचित होता है और तभी आपको Pregnancy कंसीव होती है। जैसे जैसे आप उम्र में बढ़ती चली जाती हैं वैसे वैसे अच्छे एग की क्वालिटी ख़त्म होने लगती है। इसीलिए अगर हम मेडिकली समझें तो 35 के पहले ही हमें बेबी प्लान करना चाहिए। उसके बाद वही अंडे बचते हैं जो खराब होते हैं, जिसमें इतनी ज़्यादा कैपेबिलिटी प्रेग्नेंट होने की नहीं होती है। अब आप कहेंगे कि 40 के उम्र की भी महिला प्रेग्नेंट हो जाती है। देखिए, मैंने कहा है चांस कम होता चला जाता है, यानी पूर्ण रूप से ख़त्म नहीं होता है। लेकिन अगर आप इनफर्टिलिटी फेस कर रहे हैं तो आपका सीरियसली इन बातों पे ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि आपके एग की हो सकती है कैपेबिलिटी सही से नहीं डेवलप होती है, साथ ही साथ उसका साइज भी हो सकता है कि काफ़ी कम है, जो कि मैच्योरिटी में नहीं आता है और जिसकी वजह से फॉलिकुलर मैच्योर नहीं होते हैं, कंसीव होने में दिक्कत हो जाती है। तमाम ऐसी कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। एग की साइज़ छोटी होती है। कई बार मुझे ऐसे भी पेशेंट्स मिलते हैं जो बोलते हैं हमारे एग की साइज़ इतनी है मैम, हमें कंसीव करने के लिए क्या करना चाहिए। एक्चुअली में फ्रेंड्स, अगर आप फटाफट से कंसीव करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी एग की क्वालिटी को इन्हांस करिए, इम्प्रूव करिए, और ये घर पे सेल्फ आप कर सकती हैं। दूसरी बात, अगर आपका ovulation वक्त पे होना स्टार्ट होगा, कंसीव होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ट्रस्ट मी, कई बार ओवुलेट नहीं होने की वजह से, ovulation डिस्टर्ब्ड होने की वजह से महिलाएं कंसीव नहीं कर पाती हैं। इसका सबसे बड़ा संकेत आपको किसी टेस्ट को नहीं कराना है। अगर आपके पीरियड्स अनियमित हैं, it means आपका ovulation भी डिस्टर्ब। क्योंकि फ्रेंड्स एक्चुअली में होता यह है कि जब आपको पीरियड्स आते हैं नेक्स्ट डे से ही आपकी ओवरी में एक बहुत ही अच्छा अंडा बनना स्टार्ट हो जाता है, जो मैच्योर्ड होता है उन तमाम अंडों से जिसमें इतनी कैपेबिलिटी कंसीव करने की नहीं होती है।
इसकी जर्नी करीब टेन डेज़ की होती है। यही जो दस दिन होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इस दस दिन के अंदर ही एक आपको ट्रीटमेंट लेना है, सेल्फ ट्रीटमेंट जो घर पे करना है। आपको एक ड्रिंक बनानी है। मैं किसी जूस की बात नहीं कर रही हूँ कि आप जूस लीजिए आपका एक इन्हांस हो जाएगा, जी नहीं, मैं एक ड्रिंक की बात कर रही हूँ। इसको बनाना होगा, एक मसाला जो आपके किचन में है, हर्बल है, इसका उपयोग करना होगा। इसमें कुल पांच इंग्रेडिएंट्स जाते हैं, जिसमें फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है सिनेमन स्टिक, दालचीनी का स्टिक होता है वो ले लीजिए, आजमाइन ले लीजिए, कलौंजी ले लीजिए जो काले रंग की होती है, मेथी का दाना और सफ़ेद जीरा। ये पांच इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करना है। अब फ्रेंड्स आपको सिनेमन स्टिक को छोड़कर बाकी के टोटल चार इंग्रेडिएंट्स का एक एक चम्मच लेना है और आपको इनका फाइन पाउडर बना लेना है। एवरी डे मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक, जब आपका खाली पेट हो उस समय आपको गुनगुना पानी लेना है, लगभग एक कप लेना है और इस पाउडर का आधा चम्मच इस पानी में मिक्स करना है। साथ ही साथ दो इंच का टुकड़ा आपको दालचीनी का लेना है, इसमें मिला देना है। फटाफट से लीड लगाना है ढक्कन और इसको बंद कर देना है। ये गर्म पानी की जो स्टीम होती है वो वेपोरेशन के थ्रू आपके टी में चेंज हो जाएगी, इसका कलर पानी का चेंज हो जाएगा। उसके बाद पाँच से सात मिनट बाद आप लीड को हटाइए, इस पानी को छानिए और पी जाइए। एम्प्टी स्टमक पीने से फ़ायदे क्या-क्या होंगे? सबसे पहला फ़ायदा कि ovulation समय से होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि ये आप टोटल दस दिन लेंगे, पीरियड से लेकर के टोटल दस दिनों के लिए ही लेना है। उसके बाद ovulation फेज स्टार्ट होगा, उस समय नहीं लेना है, क्योंकि ये ovulation बूस्टर ड्रिंक है, ovulation के पहले लेना है। इसके अलावा फ्रेंड्स सुबह सुबह इस तरह का पानी हर्बल टी लेने से होता क्या है फ्रेंड्स कि कॉन्स्टिपेशन रिलीज होता है। पेट में जितनी भी समस्या हो सकती है वो सभी ठीक से जो है सुधरने लगती है। आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप एक संबंधित समस्या को जूझ रही हैं, अंडे की क्वालिटी की वजह से परेशान हैं, तो इस ड्रिंक का सेवन आज से ही चालू कर दीजिए। अब बात आती है कि क्वांटिटी आप समझ गए, किस वक्त लेना है वो भी आप जान गए, क्या इसे बाकी किसी ट्रीटमेंट के साथ ले सकते हैं? तो जी हाँ, ये हर्बल टी है, आप किसी भी ट्रीटमेंट के साथ इसको ले सकते हैं। मन में कोई शंका हो तो एक बार अपने डॉक्टर से भी पूछ लीजिए। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स ovulation समय पे तभी होते हैं जिन महिलाओं की पीरियड्स रेगुलर आती है। रिसर्चेज ये बताते हैं कि जिन महिलाओं के पीरियड्स रेगुलर आती हैं वो एक साल में ग्यारह बार माँ बनने के लिए तैयार होती हैं। अब आप सोच लीजिए कि एक महीना ही बर्बाद जाता है, बाकी सारे महीने काम के होते हैं। बट इसी के विपरीत अगर आपका पीरियड्स अनियमित है तो आप केवल साल में छः बार ही ओवुलेट करती हैं।
तो मतलब चांसेस कितने कम हो गए, इस वजह से कंसीवमेंट नहीं हो पाता है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, बहुत जल्दी आप कंसीव कर लेंगे। और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन करिए। आप मुझसे कंसल्ट करने के लिए आप मुझे फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए हर इनफर्टिलिटी कपल्स के पास और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, thanks for watching.